कल बज़ट का पहला दीन था चर्चा का और कल की चर्चा में आप सब ने देखा होगा एक शांदार बज़ट मोदी जी के नित्रित में एतिहासिक तीसरी टर्म का पहला बज़ट पेश होने के बाद देश ये दिखना चाते हैं कि बज़ट पे चर्चा अच्छी तरह से हो सा चाहते हैं कल ओपोजिशन पार्टी के कुछ मेंबर खास करके कुछ दल के नेताओं ने जिस तरीके से बज़ेट के समय में तिपड़ी की और जैसे बाशन दिया मैं उसको सबसे पहले तो खंडन करना चाहता हूँ कि बज़ेट सेशन का गरीमा को नीचे घिरा करके इन्होंने सदन का अपमान भी किया है प्रदान मंत्री जी ने पहले ही कह दिया कि दल के लिए जो कुछ करना था चुनाओं में किया है अब देश के लिए सब को मिलके काम करना है दल के लिए नहीं देश के लिए अगले पांच साल देश के लिए सब को करना है प्रदान मंत्री जी ने अपिल किया कल विपक्स के लोग ने बजट के बारे में कुछ नहीं कहा सिर्फ राजनिती किये है दो चीजें विपक्स के लोगों ने किया है कल पहला तो देश का जनादेश जनता का जनादेश को अपमान किया है और प्रधान मंत्री जी को गाली देने का काम विपस के लोगों ने किया है ये लोग तंत्र के लिए ठीक नहीं है कल आप देखेंगे अच्छा से आप पूरे वीडियो को भी आप फिर से देख लीजे NDA के जितने लोगों ने कल बज़ेत चर्चा में भाग ली कि सब ने बज़ेत के बारे में अच्छी तरह से जिकर किया और सुजाओ दिया और अपना अपना राजे में जो फाइदा है उसको भी गिंती किया पिपक्स के लोगों ने एक भी बज़ेत में जो अच्छा प्रवदान है इसका बारे में जिकर नहीं करते हुए सिर्फ गाली देने का काम किया है लोग तंतर में दुनिया का सबसे बड़ा लोग तंतर है भारत का पार्लेमेन में बजेत के समय में बजेत पर चर्चा नहीं करके, राजनितिक बात करके परदान मंत्री जी को गाली देने का काम करना, यह किसी को शुबा नहीं देते है. मैं Parliamentary Affairs Minister होने करनाते हो, फिर से अपील करता हूँ, कि बजेत सेशन में बजेत पर चर्चा होना चाहिए. मैं विश्टार में तो नहीं कहूंगा क्योंकि अभी सदन में चर्चा चल रही है लेकिन जो बजट में इस बार निर्मला सितारामान जी के द्वारा पेस गया गया है मोधी जी का तीसरी टर्म में भारत का दुनिया का सबसे तीसरे बड़े अर्थ शक्ति बनाने का थर्ड लार्जेस एकॉनमी ऑफ दे वर्ल बनाने का पूरा प्रहुदा नीव इस बजट में रखा है इसमें क्यों चर्चा नहीं होते हैं बजट में ग्यारह लाग ग्यारह हजार एक सो ग्यारह क्रोर कैपिटल इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर वर्ल क्लास इंफ्रस्ट्रक्चर बनाने के लिए जो बजट अवार्टन किया गया है उसके बारे में विपक्ष के लोग क्यों चर्चा नहीं करते हैं किसानों के लिए जो देश ने भूल गई थे ऐसे चोटे चोटे ट्राइमेल्स लोगों के जो प्रावदान रखा है मोदी जी ने उसके बरे में चर्चा क्यों नहीं करते हैं दूर दराज नौर्टी से लेकर के कोस्टल एरिया से जो फिशर्मेन फार्मार यूद का जॉप इंप्लॉइमेंट क्रियेशन के लिए महिलाओं के लिए किसानों के लिए जो प्रावदा लोगों का समझ में नहीं आया तो जनता पनिश्मेंट देंगे उसको जनता ने जनादेश दिया है और सरकार चलाने के लिए मोदी जी को तीसरे टम भारत के लोगों ने दिया है हम अपने आप सत्ता में नहीं आया मोदी जी को तीसरे टम परदान मंतरी बनाने के लिए जन जनता का है और भारत के जनता का इस निर्देश को आप गलत तरीके से अपमान करके और निरेटिव बदलने का कोशिश करते हैं ये बिलकुल सही नहीं है बजट सेशन बजट पर चर्चा होना चाहिए बताइए ना इतना हिस्टोरिक जो बजटरे एलोकेशन हुए है हर इस अब चलीन ओर और या पर खर्चा करने के लिए और क्या क्या कदब उठाना चाहिए वह बताओ ना सुझाओ दाओं सुझाओं देने के लिए पझाप होते हैं मैं बहुत अफसोस के साथ कह रहा हूं लेकिन अपील भी कर रहा हूं कि कल पहला दिन बजट में जो विपक्ष के लोगों ने हरकते की है वो दुबारा नहीं होना चाहिए बजट के समय बजट पर चर्चा होना चाहिए हुआ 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 है